रेस्टोरेंट और होटल में हम जब भी जाते हैं तभी veg crispy को ज़रूर ऑर्डर करते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे से लेकर बड़े तक की सबकी फेवरेट होती है ये veg crispy. लेकिन हमको लगता है कि ये घर पे बनाना बहुत ही मुश्किल होगा, लेकिन फ्रेंड्स बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बहुत ही इजी एंड क्विक बन के तैयार हो जाती है ये veg crispy. तो मैं आज आपके लिए veg crispy की रेसिपी लेके आई हूँ। अगर आपने एक बार ये रेसिपी को पूरा देख लिया तो आप कभी भी रेस्टोरेंट जाके ये रेसिपी को नहीं ऑर्डर करोगे, क्योंकि घर पर बहुत ही इजी एंड क्विक बनती है और टेस्ट में सेम रेस्टोरेंट जैसे ही बनके तैयार हो जाती है।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ निधि। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है nidhi's jain food में।
रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं इस मज़ेदार से रेसिपी को। veg crispy बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है बेबी कॉर्न, शिमला मिर्च, कॉलीफ्लावर और मैंने लिया है फ्रेंच बीन्स। यहाँ पे सब्जियाँ आप अपनी मनपसंद कोई भी ले सकते हो, जैसे कि broccoli, red capsicum, yellow capsicum, कच्चे केले का भी यूज़ कर सकते हो। अभी यहाँ पे हम मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसके अंदर लेंगे सबसे पहले मैदा। मैदा यहाँ पे मैंने थ्री टेबलस्पून जितना लिया है और फोर टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम लेंगे कॉर्नफ्लोर को। बैटर बनाते समय यहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ी तो एक या दो टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम कॉर्नफ्लोर को बाद में डालेंगे। यहाँ पे हम जैन बना रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे हम अदरक का यूज़ नहीं करेंगे। इसके बदले में यहाँ पे हम ड्राई जिंजर पाउडर का यूज़ करेंगे। हाफ टेबलस्पून जितना मैंने यहाँ पे डाला है और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को डालेंगे और हाफ टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम ब्लैक पेपर पाउडर को डालेंगे। और अभी हमें डालना है रेड मिर्ची पाउडर को। यहाँ पे मैंने वन टेबलस्पून जितना लिया है और यहाँ पे मैंने काश्मीरी मिर्च का यूज़ किया है। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप तीखी वाली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो। और पिंच जितना यहाँ पे हम Baking powder का यूज़ करेंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी यहाँ पे हम इसके अंदर पानी को डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके यहाँ पे हम पानी को डाल के इसे मिक्स करेंगे। बैटर यहाँ पे हमें न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला, इस तरह से हमें तैयार करना है। सब्जियों के ऊपर ये बैटर बहुत ही अच्छे से कोट हो जाए, इस तरह से यहाँ पे हमें ये बैटर को तैयार करना है। बैटर बनाते समय आपको खास ध्यान रखना है कि इसके अंदर गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। अगर गुठलियाँ पड़ जाए तो इसे स्पून की मदद से तोड़ देना है। यहाँ पे हमारा बैटर बनके तैयार हो चुका है। अभी यहाँ पे हमने जो सब्जियों को चॉप करके तैयार किया है वो सब्जियों को यहाँ पे हम इसके अंदर डाल देंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि सब्जियों की चॉपिंग मैंने किस तरह से की है। इसी तरह से आपको मोटी-मोटी ही चॉपिंग करनी है सब्जियों की। सभी सब्जियों को यहाँ पे हम बैटर से अच्छे से कोट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि सब्जियाँ बहुत ही अच्छे से कोट नहीं हुई है बैटर से, तो यहाँ पे हम टू टेबलस्पून जितना कॉर्नफ्लोर को डालेंगे। अगर आप चाहो तो यहाँ पे चावल का आटे का भी यूज़ कर सकते हो। सब्जियों को यहाँ पे हमें क्रिस्पी ही बनाना है, तो बाद में आपको ज़रूरत पड़े तो इसके अंदर चावल का आटा मिक्स कर सकते हो। यहाँ पे हम अभी अच्छे से कोट कर लेते हैं। इस तरह से सब्जियों के ऊपर बैटर अच्छे से कोट हो जाना चाहिए।
अभी यहाँ पे हम इसे तुरंत ही फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने गैस के ऊपर ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया है। ऑयल भी यहाँ पे हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे हम वेजिस को इस तरह से फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को हम हाई ही रखेंगे और हाई फ्लेम पे यहाँ पे हम सब्जियों को फ्राई करेंगे। सब्जियाँ ऊपर से एकदम क्रिस्पी ना हो जाए तब तक यहाँ पे हमें इसे फ्राई करना है।
यहाँ पे आप देख सकते हो कि कुछ ही मिनटों में यहाँ पे ये गोल्डन हो चुका है और ऊपर से एकदम क्रिस्पी भी लग रहा है। तो अभी मैं इसे ऑयल में से बाहर निकाल दूँगी। इसे फ्राई करने के लिए मुझे एक मिनट लगी है। तो इसी तरह से मैं दूसरा बैच भी फ्राई करके तैयार कर लेती हूँ।
यहाँ पे हमारा कुछ ही मिनटों में दूसरा बैच भी फ्राई हो चुका है। अभी यहाँ पे हम बनाएंगे एक सॉस को। इसके लिए यहाँ पे हम गैस के ऊपर एक कढ़ाई को रखेंगे। इसके अंदर टू टेबलस्पून जितना ऑयल को डालेंगे। ऑयल गर्म हो जाने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे इसके अंदर पत्ता गोभी को। पत्ता गोभी को यहाँ पे मैंने चॉपर के अंदर चॉप किया है, तो एकदम बारीक चॉप किया है। इसी तरह से हमें पत्ता गोभी को चॉप करना है। यहाँ पे मैंने थ्री टेबलस्पून जितना पत्ता गोभी को लिया है। अभी यहाँ पे हम इसे ऑयल के अंदर सौते करेंगे। पत्ता गोभी यहाँ पे सौते हो जाने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे सॉसेस को। सबसे पहले यहाँ पे हम डालेंगे शेज़वान सॉस को। यहाँ पे मैंने वन टेबलस्पून जितना डाला है। शेज़वान सॉस की रेसिपी मैंने आपके साथ पहले शेयर की हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम सोया सॉस को डालेंगे। वन फोर टी एस पी जितना काली मिर्च को डालेंगे और वन फोर टी एस पी जितना Dry ginger pwd को डालेंगे अदरक की जगह पे। और टू पिंच जितना यहाँ पे हम सॉल्ट को डालेंगे। सॉल्ट यहाँ पे हमें कम ही डालना है क्योंकि सॉसेस के अंदर भी सॉल्ट है। और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम चिली सॉस को डालेंगे। सबको यहाँ पे हम अच्छे से सौते कर लेंगे। अभी हम इसके अंदर थ्री टेबलस्पून जितना पानी को डालेंगे और इसके बाद में यहाँ पे हम टू टेबलस्पून जितना टोमेटो केचप को डालेंगे। टोमेटो केचप डालने से यहाँ पे इसका टेस्ट टेंगी आएगा, तो इसके अंदर टू टेबलस्पून जितना टोमेटो केचप को ज़रूर डालना है। और हाफ टी एस पी जितना यहाँ पे हम विनेगर को डालेंगे। विनेगर की जगह पे आप यहाँ पे नींबू का जूस भी डाल सकते हो। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हम इसके अंदर फ्राई किए हुए वेजिस को डालेंगे और सॉस से अच्छे से कोट कर लेंगे। ये veg crispy टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है। आपने कभी भी इसे ट्राई नहीं किया है तो एक बार तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आप सबको बहुत ही पसंद आएगा। आपके घर पे छोटी मोटी पार्टी है या गेट टुगेदर है, इसके अंदर ये veg crispy को ज़रूर बनाइएगा, सबको बहुत ही पसंद आएगा और बहुत ही कम समय में ये बनके तैयार हो जाता है। यहाँ पे हमारा सुपर टेस्टी रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा अच्छा veg crispy बनके तैयार हो चुका है। ऊपर से यहाँ पे मैंने धनिया पत्ती के डंठल को डाला है। धनिया पत्ती के डंठल डालने से इसका टेस्ट बढ़ भी जाएगा और हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा रहता है। और इसके ऊपर मैंने यहाँ पे तिल को स्प्रिंकल किया है और थोड़े से धनिया पत्ती को भी डाला है।
आपके घर पे छोटी मोटी पार्टी हो या गेट टुगेदर पार्टी हो तो इसके अंदर ये veg crispy को ज़रूर बनाइएगा। घर पे आने वाले सभी मेहमानों को बहुत ही पसंद आएगा। इसे देखकर तो मुझे और मेरे बच्चों को रुका नहीं जा रहा है। मैं तो जा रही हूँ फटाफट से इसे खाने के लिए। अगर आपके मुंह में भी इसे देखकर पानी आ रहा है तो क्या सोच रहे हो, फटाफट से जाइए किचन में और बनाइए veg crispy को। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और नेक्स्ट रेसिपी आप कौन सी देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। और आप मुझे कौन सी सिटी से देख रहे हो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।